नमस्कार, स्वागत है आपका NDTV Sports Hindi के हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं विवेक और मेरे साथ हैं रिका रॉय। मैम वेलकम, स्वागत है आपका।
शुक्रिया।
और जैसा कि चर्चा चल ही रही है, हम भी उसी का हिस्सा बन रहे हैं कि Mumbai Indians को आखिर क्या हुआ है और इतनी हार, लगातार आठ बार IPL में मैच हारना, उसकी वजह क्या हो सकती है, क्या कारण रहे, उस पर चर्चा करेंगे आज। आ, इसमें हम चाहेंगे कि आप लोग भी कमेंट करिए वीडियो देखते हुए, आपको जैसे जो भी लग रहा हो कि इसके अलावा क्या पॉइंट्स हो सकते हैं। आ, तो मैम,
बहुत हैरानी की बात है लेकिन विवेक कि मुंबई
लेकिन आपको जब आप ब्रॉड पर्सपेक्टिव में देखती हैं तो सबसे बड़ा आ, आपको रीज़न क्या नज़र आता है Mumbai Indians का अगर बात करें तो, अगर एक सबसे पहले बात करें तो?
सबसे बड़ी रीज़न मैं बोलूँगी कि रोहित शर्मा का फॉर्म में ना होना, because he is a captain who has led from the front always. मतलब अगर Mumbai Indians ने पांच IPL ट्रॉफी जीता है, that's because Rohit has held the team together, जो भी टीम उनको मिला है, and he himself has performed.
hmm
He has worn the captain's hat of Mumbai Indians with a lot of pride and honour. और उन्होंने बहुत अच्छी कप्तानी की है और कप्तानी सिर्फ कप्तानी स्ट्रैटेजी से नहीं किया है, उन्होंने रन बनाया है, उन्होंने अच्छे कैचेस पकड़ा है, उन्होंने अच्छे डिसीशंस ली है।
हम्म हम्म
तो आई थिंक रोहित शर्मा का, let me put it this way, Rohit Sharma not coming to the party is what has hurt the Mumbai.
hmm
और अब देखिए रोहित शर्मा का ना लंबी एक दौर चला है जब वो इंजर्ड रहे हैं, इंजरी से उभर के वो हालांकि इंटरनेशनल क्रिकेट में वापस आए हैं, but I think somewhere something is playing at the back of his mind that he is not being able to be present in the moment 100%.
हम्म। ठीक है, रोहित शर्मा का रन ना बनाना, लेकिन उसके साथ साथ क्या आपको वो नज़र इस बार आपको नहीं लगता कि गेंदबाजी थोड़ी सी इनकंसिस्टेंट रही है? सिर्फ एक
हाँ बिल्कुल। देखिए गेंदबाजी के बारे में अगर हम बात करें तो there is one stand out bowler, that Jasprit Bumrah. Jasprit Bumrah का, जसप्रीत बुमराह को हेल्प नहीं मिल पा रहा है in terms of a bowling partner.
हम्म
जो बोल्ट और बुमराह साथ में बॉल करते थे and they were they they were frightening.
हम्म
Boult and Bumrah जब एक साथ बॉल करते थे किसी भी ऑपोजिशन को हिला सकते थे, पर अभी बुमराह को वो कॉन्फिडेंस नहीं मिल पा रहा है जो बाकी बॉलर्स है।
हम्म
And I think the biggest thing has been Jofra Archer का ना होना उनके लिए। One of the other big things is Jofra Archer's injury, जिस वजह से Bumrah doesn't have a bowling partner to rely on. अगर एक एंड से वो विकेट ले रहे हैं तो दूसरे एंड से प्रेशर क्रिएट करने के लिए तो बॉलर चाहिए, वो कौन है?
हम्म।
And the other thing is, आपने जो इनकंसिस्टेंसी के बारे में बात कही, that's also because they don't have great spinners in their lineup. If you see, अगर अच्छे स्पिनर्स होते हैं उनके लाइनअप में तो देन अब कौन है? मुरुगन अश्विन।
हाँ, मुरुगन अश्विन है, उनको बहुत ज़्यादा उन्होंने मौके दिए हैं। इनके पास अ, नालकंडे नहीं, वो क्या नाम था इनका, मयंक मार्कंडे एक है उसको, बट उनको मौका दिया नहीं है।
मयंक मार्कंडे नहीं
मुरुगन अश्विन पे बहुत ज़्यादा रिलाई किया और उन्होंने ऐसा कुछ परफॉर्म किया नहीं।
रोहित शर्मा का ये भी है that he tries and give a lot of opportunity to his teammates. हालांकि इस बार मेरे ख्याल से 18 प्लेयर्स उन्होंने of the squad of 24 18 लोगों को उनको इन्होंने खिला लिया है।
हाँ।
um, मतलब uh, इन्होंने वो वो ऋतिक शौकीन को भी उन्होंने मौका दिया है पिछले दो मैचेस में।
हम्म।
सो अभी शायद अर्जुन तेंदुलकर को देना बाकी है। क्यों नहीं खेल पा रहे हैं that is also million dollar question उनके।
okay, अभी मैं एक दो और ऐसे सवाल जो मैंने पढ़े सोशल मीडिया पे, बहुत सारे लोग इस पर चर्चा कर रहे हैं कि टिम डेविड को शुरुआती कुछ तीन मैच खिलाए उन्होंने और उसके बाद कंटिन्यूसली ड्रॉप किया है, उनको नहीं मौका दे रहे हैं।
हाँ हाँ।
लोग कह रहे हैं इतने महंगे, शायद आठ करोड़ पता नहीं कितने का लिया है उन्होंने, काफ़ी महंगा प्लेयर है, तो उनको मौका ना देना, तो बार बार कैप्टनसी की फिर बात आ जाती है वापस। कह रहे कि ईशान किशन को इतनी बार कंटिन्यू क्यों खिला रहे हैं, क्या कॉम्बिनेशन चेंज कर लेते, टिम डेविड को खिला लेते, इस तरह की बातें हैं।
हम्म।
एंड ईशान किशन पे भी बात करेंगे।
हाँ, पर ईशान, हाँ ईशान किशन, देखिए एक बात है, Ishan Kishan is the kind of opener जिस दिन वो क्लिक करेंगे उस दिन आपको 80 प्लस रन देंगे। He has got 80 plus score in the IPL, but I think what Ishan is lacking at the moment is confidence.
hmm. हम्म।
अब क्यों मुझे नहीं पता। The captain is giving him enough confidence to go out and perform, the franchise is putting their faith in Ishan, but Ishan का अंदर से खुद शायद वो जो कॉन्फिडेंस उनको मिल रहा है, he is not being able to reflect, make the best of that confidence that he is getting.
hmm.
अब देखना पड़ेगा that how he is able to turn his failures into a success. अब स्ट्रैटेजी के बारे में बात करें तो शायद रोहित शर्मा को लग रहा है कि ईशान को अगर कंसिस्टेंटली हम दस मैच दे या फिर you know whatever how many number of matches दे, तो कभी ना कभी उसका जो बैड फॉर्म है that will translate into good form, maybe run, जैसे कि उनका खुद का हो रहा है कि एक ना एक तो time he will make a turn around.
हम्म। hmm. hmm. हम्म।
Yesterday was a good match, was turning out to be a good match for Mumbai Indians, but end में जाके फिजल कर गए वो लोग। पावर प्ले में अच्छा कर रहे थे।
ऐसे इन आठ मैचों में से मतलब तीन चार मैच ऐसे रहे जो बहुत क्लोज गए हैं। एक दस रन से हारे, एक तेरह रन से हारे, तीन विकेट से हारे।
हाँ, अरे उस दिन एम एस धोनी ने मैच निकाल लिया।
यस।
ल- पिछला मैच जो है, at one stage it didn't look like Chennai is gonna win.
हम्म।
हाँ, जब ड्वेन प्रिटोरियस बैट करने के लिए आए थे और ड्वेन प्रिटोरियस को अ, इसने एम एस धोनी ने बोला कि not to take on Unadkat, so to take on Unadkat, not to take on Bumrah.
हाँ।
उस टाइम तक अ, नहीं लग रहा था कि चेन्नई मैच निकाल लेगा।
कि कहीं से भी चेन्नई जीत सकती है, मतलब ये कह सकते हैं।
So that's a very close game. Again Jaydev Unadkat को खिलाना, you know, who is leaking so many runs, मुझे वो भी समझ नहीं आ रहा है उनका स्ट्रैटेजी, बट हो सकता है because Rohit loves to give confidence to his to his players and loves to continue them for a very long time and give them a certain kind of consistency कि वो खिलाए जा रहे हैं।
हम्म। नहीं, कई उन्होंने रोहित ने ट्राई भी, जैसा कि आपने कहा कि 18 प्लेयरों को ट्राई कर चुके हैं। Overseas bowler, fast bowler Daniel Sams को, आ, बासिल थम्पी को उससे पहले ट्राई किया, उसके बाद जयदेव उना, मतलब रोहित ने ट्राई सब कुछ किया है, बट अल्टीमेटली जो आपने पहला पॉइंट बताया था,
हम्म। हम्म। It's it's just that it's not getting together. ऐसा नहीं है कि टैलेंट उनके पास नहीं है और अपॉर्चुनिटी नहीं दिया है, but it's just one of those season, सब कुछ everything is not coming together.
हम्म। और आप सबसे अच्छी आप ये बात देखिए कि तिलक वर्मा उनके टॉप स्कोरर में से हैं, इवन IPL के टॉप फोर स्कोरर में उनका नाम आ गया, 270 के आसपास उनके रन हो गए।
हम्म।
ये एक बड़ी बात है कि एक यंगस्टर फर्स्ट टाइम आपके लिए खेल रहा है, और वो अगर उनके आप
पर मुंबई अब साल दर साल करते रहे हैं ना, they have unearthed talents, they have unearthed people like Bumrah.
नहीं, मतलब मेरा मेरा पॉइंट ये था कि आप तिलक वर्मा के भरोसे तो IPL नहीं जीतने आए थे, वो कहीं फ्रेम में ही नहीं थे।
नहीं,
आप तो थे कि कायरन पोलार्ड, जसप्रीत बुमराह, रोहित शर्मा, ईशान किशन।
और मुझे लग भी रहा था, पता है, IPL शुरू होने से पहले that this will probably be Pollard's last season.
हम्म।
और इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायर कर गए। अगर इंटरनेशनल क्रिकेट से कोई रिटायर कर जाता है उसके बाद मुझे नहीं लगता है बहुत लंबे टाइम तक फ्रेंचाइज क्रिकेट वो खेलेगा। I think it could be his last season.
okay.
Kieron Kieron Pollard का वो रिजाइंड लग रहे हैं, लग रहा है कि हो गया है बस, I have done my time here and I have done whatever.
हाँ, जिस तरह से बॉडी लैंग्वेज नज़र आ रही है एंड हाँ। and एक और चीज़ नोटिस करने वाली थी, मैं कई बार बोल चुका हूँ यही, रोहित शर्मा उनसे ना बॉलिंग करा रहे हैं हर मैच में, या तो सिर्फ एक ओवर या <laughs> नहीं, फील्डर तो
Hmm. He's doing fantastic fielding though. He's been very good on the field. Um, and uh, वही मतलब what really hurt them कि किरोन पोलार्ड जो कि uh, you know he's been a dasher in the lower order, a finisher and one of the fantastic finishers in the in in the game.
hmm. hmm.
वो 25 से ज़्यादा औसतन उनका 25 से ज़्यादा वो रन बना ही नहीं पाए इस season. So that credit to the opposition that they restricted him. Also, I feel he looks his body language, as you said, कि uh, लग रहा है कि बस हो गया है अब नहीं।
हाँ, और बहुत ज़्यादा हम लंबे रन एक्सपेक्ट नहीं करते उनसे, हम हम चाहते हैं कि एक मैच फिनिश करे कम से कम मूवमेंट, उसी तरह की उनकी पर्सनैलिटी है, बट वो वो फिनिश भी
हाँ, कल भी आई थिंक थर्टी सिक्स रन से हारना लखनऊ के साथ, it's not a big margin but it's a margin enough to to जज a team that they haven't played well.
हम्म। अच्छा, अब वापस जब ये सब हो गया, इतनी आठ मैच हार गए हैं तो मैनेजमेंट सब नाराज़ हैं, ऑब्वियसली होंगे। कोच का अब स्टेटमेंट आया है कि कोई नाम कितना भी बड़ा हो, महेला जयवर्धने कह रहे हैं, तो वो किसकी ओर इशारा कर रहे हैं? शायद ईशान किशन की तरफ
शायद चौदह करोड़ से खरीदा है, है ना?
कह रहे हैं। अब अब किसी का भी फिफ्टीन का सबसे महंगे खिलाड़ी हैं IPL के ऑक्शन में जो भी।
चौदह करोड़ से खरीदा है, फिफ्टीन करोड़ से खरीदा है IPL. अच्छा, चौदह was Deepak Chahar and fifteen crore from IPL auction.
hmm and overseas player Liam Livingstone.
Livingstone है, हाँ।
हम्म।
सो या तो अब क्वेश्चन तो उठेगा ही, this is going to be
और मुझे लगता है कि अगर आप चाहे कितने भी महंगे खिलाड़ी हो, अगर आप फॉर्म में नहीं है तो आप साइड बैठिए। बट क्या वो कहीं एक मैनेजमेंट के लिए अ, मुश्किल हो जाता है कि इतना मैं जस्टिफाई करना कि इतने महंगे प्लेयर आपको बाहर, but आप आप वो जस्टिफाई करने के लिए वहाँ नहीं हो, आप मैच जिताने के लिए हो वहाँ पे।
justify करना, and he is a potential India player also. जिताने को लिए हो, हाँ।
ऐसे ही सेम पंजाब के साथ हो रहा है, जॉनी बेयरस्टो और भानुका राजपक्षे।
हम्म हम्म हम्म
जॉनी बेयरस्टो इतने महंगे खिलाड़ी हैं और फॉर्म में नहीं है, लेकिन पंजाब खिलाए जा रहे हैं क्योंकि महंगा प्लेयर है, बड़ा प्लेयर है।
हम्म
जबकि भानुका राजपक्षे अच्छी फॉर्म में खेल रहे थे, उनको जॉनी बेयरस्टो के आते ही उनको हटा दिया गया।
हटा दिया गया है, हाँ। वही मतलब आ, शायद वो चाहते हैं कि जो एक ना IPL का जो है, because this is a tournament, billion dollar league, एक ब्रांडिंग के हिसाब से भी इंसान को देखा जाता है।
hmm हम्म हाँ, कि अगर बड़े बड़े प्लेयर नहीं होंगे,
सो if it is बड़े, हाँ, so if he is a big name, a big brand, then maybe you know he automatically gets into the team unless he is
but बड़े नेम लेकर अगर आप पॉइंट टेबल में सबसे नीचे हैं, देन क्या ब्रांड वैल्यू तो आपका गिर ही रहा।
in a very bad. वो आप और हम सोच रहे हैं, but they must have a different, the the franchise, the owners must have a different thought process on this. Ishan Kishan is a brand. अगर Mumbai Indians के किसी भी अच्छे ऐड आप उठा के देख ले, Ishan Kishan features in that.
Yes, face.
He is a face of the Mumbai Indians. He's a face of the franchise. Like Rohit is a face, Pollard is a face, Ishan is a face, Bumrah is a face of the franchise.
और ये जितने भी फेस हैं इनके सबके फेस अब लटके हुए नजर आ रहे हैं जिस तरह से परफॉर्म कर रही है।
तो बिल्कुल उस दिन जब धोनी चौका मार रहे थे या फिर एक छक्का मारा, Rohit Sharma pulled the cap.
Yes yes yes.
That that expression just said it all. It summed up their season.
अब आई थिंक पता नहीं यहाँ से तो कोई बात होती नहीं आगे जाने की, बस अब Mumbai Indians को कुछ कुछ जाते हुए कुछ अपने पॉजिटिव्स निकाल के जाने। अब
मेरे ख्याल से अगर नेक्स्ट सीजन में थोड़े ऑक्शन में वो ट्वीक्स, हाँ, अर्जुन तेंदुलकर के को इस सीज़न के लिए ट्राई करें और अगले सीज़न में ऑक्शन में थोड़े से ट्वीक्स करें, कुछ They they desperately need a good wrist spinner.
मुझे लगता है अब अर्जुन तेंदुलकर को ट्राई कर लेना चाहिए। हम्म। Yes, उनके पास स्पिनर नहीं।
They need a good wrist spinner if they are able to to pick a good wrist spinner. Um, and if Jofra, if
but Hrithik ये शौकीन ठीक लग रहे हैं स्पिन करते हुए।
ठीक ठीक है, but he's not that class of spinner.
हाँ।
जो महीश तीक्षणा ने चेन्नई के लिए भी दिखाया, अच्छा परफॉर्म किया है।
हम्म।
जो युजवेंद्र चहल कर रहे हैं, is the you know top wicket taker right now in the league.
हाँ।
So वैसे एक रिस्ट स्पिनर चाहिए उनको, और बैटिंग के हिसाब से मेरे ख्याल से पोलार्ड अगर चले जाएंगे तो they need a replacement for Kieron Pollard uh, in the middle order.
हम्म।
Surya Kumar Yadav has given them one odd innings here and there, good innings here and there. So overall, I think they need a few tweaks on the auction table and they will be good to go.
hmm.
Jofra Archer वापस आ जाएंगे शायद तब तक.
Yes.
That will be a big plus, big, big plus for Mumbai.
big हाँ, अगर जोफ्रा आर्चर बुमराह दोनों साइड होते तो ये आठ ओवर आपके इतने अच्छे निकलते कि आपको जीत दिला सकते थे।
Hmm. Absolutely, absolutely.
तो मुझे लगता है कि नेक्स्ट सीजन में कुछ अलग चीज़ें होंगी Mumbai Indians के लिए बिल्कुल।
देखने को मिलेगा, हाँ।
आ, तिलक वर्मा एक अच्छी खोज मैं कहूँगा इस बार के इस सीज़न की Mumbai Indians की।
बिल्कुल बिल्कुल, ये हाँ बहुत अच्छी खोज है Mumbai Indians की।
हम्म।
हर सीजन Mumbai Indians talent unearth करते रहे हैं, तो फाइंड ऑफ द सीजन इस सीजन का है तिलक वर्मा।
हम्म। अच्छा, एक लास्ट सवाल है, इसमें एंड करते हैं कि Mumbai Indians पे, लेकिन आपको लगता है क्या मैनेजमेंट कैप्टनसी चेंज करने के बारे में सोच सकता है अब? आपको लगता है कि क्या और ऑप्शन क्या है इनके पास? मुझे लग, लगता है पोलार्ड को देंगे, ऐसा नहीं लग रहा?
मुझे लग रहा है नहीं नहीं, मुझे नहीं लगता है पोलार्ड को देंगे। मुझे लगता है कि Pollard is done next season, ना ब्रावो आएंगे ना पोलार्ड आएंगे। If I have read my cricket well then शायद ब्रावो भी नहीं आएंगे, पोलार्ड भी नहीं आएंगे नेक्स्ट सीजन में।
ओके।
कप्तानी एक सीजन की खराब परफॉर्मेंस से मेरे ख्याल से कप्तानी चेंज नहीं होगा। Mumbai Indians has to be really bad for the next three or four seasons for Rohit Sharma to go.
हम्म।
और इस बीच अगर रोहित शर्मा इंजर्ड हुए, ना खेल पाए, you know, he himself opts out, that's a different story.
वो तो एक hmm. Yes.
But the management will not ask Rohit to go on the basis of just one bad season.
hmm. हम्म, क्योंकि पांच ट्रॉफी जिताई है उन्होंने।
पांच ट्रॉफी उन्होंने जीता है, तो on the basis of one bad season कप्तानी चेंज नहीं होगा।
ठीक
हालांकि हम NDTV में एक पोल रन कर रहे थे whether Rohit Sharma's captaincy should be changed, whether Mumbai should have a different captain, और उसमें साठ फीसदी फैंस ने कहा है रोहित should go.
है। okay. वही मैं इसीलिए मैंने आपसे सवाल पूछा कि ये लोग चाह रहे हैं कि
लोग चाह रहे हैं, बट I don't think लोग चाहना कोई इंडिकेटर है।
करेक्ट।
Um, मुझे नहीं लगता है franchise will change Rohit Sharma unless Rohit Sharma himself goes right now. It has to be three really bad seasons for for I think Mumbai Indians for Rohit Sharma to go.
hmm.
चलिए, तो Mumbai Indians के फैन सब यही ढूंढ रहे होंगे कि आगे के मैचों में वो क्या कर सकते हैं। कुछ ऑप्शंस जैसे हमने डिस्कस किए कि क्या कप्तानी में चेंज हो सकता है, क्या अर्जुन तेंदुलकर वापस आ सकते हैं, क्या जो इनके स्पिनर हैं शौकीन और ये इनको और मौके दिए जा सकते हैं। मुझे लगता है अगले के अगले कुछ सालों के लिए अब Mumbai Indians इस सीज़न में खेलती हुई नज़र आएगी। आप इस वीडियो के बाद आप अपने कमेंट्स हमें भेजिए, आपको क्या लगता है कि Mumbai Indians किन किन वजह से हारी और आगे के जो मैच हैं उनमें वो क्या कर सकते हैं। आप सबका ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.